Hi everyone, welcome to Maths is Easy. आज हम लोग बात करेंगे डिटर्मिनेंट के minors और cofactor की। ये minors और cofactor क्या होते हैं, चलिए शुरू करते हैं। मान लीजिए कि हमारे पास एक डिटर्मिनेंट है। डिटर्मिनेंट सिर्फ स्क्वायर मैट्रिक्स का निकाला जाता है, हम सभी जानते हैं। और हमने बात की थी कि किसी मैट्रिक्स के डिटर्मिनेंट को आप सात तरीकों से एक्सपेंड कर सकते हैं। You can expand along R one, R two, R three, C one, C two, C three, इस तरह से आप निकाल सकते हैं। और साथ में मैंने आपको एक ट्रिक बताई थी, यानी आपको मैंने सात मेथड बताई थी जिससे आप डिटर्मिनेंट को एक्सपेंड कर सकते हो। यानी ये हम मान के चलते हैं कि you all can expand determinant, determinant आप सभी निकाल सकते हो। अब ये माइनर और cofactor क्या होते हैं? डिटर्मिनेंट के जितने भी एलिमेंट होते हैं उन सभी एलिमेंट के रिस्पेक्ट में हम लोग minors and cofactors निकाल सकते हैं। चलिए पहले बात कर लेते हैं कि minors क्या होते हैं। माइनर समझने के बाद आपको आसानी से cofactor समझ में आ जाएंगे। So let's get started, चलिए शुरू करते हैं। किसी भी डिटर्मिनेंट के किसी एलिमेंट का माइनर क्या होता है, चलिए देख लेते हैं। This is written here minor. दो चीज़ें हैं बच्चों, छोटा सा चेंज है, छोटा सा डिफरेंस है इसमें। माइनर क्या है और cofactor क्या है, राइट। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे माइनर क्या चीज़ होती है। तो यहाँ पे मैंने लिखा है माइनर की डेफिनेशन। पहले डेफिनेशन से समझते हैं, फिर एग्जाम्पल देखेंगे कि आखिर निकालते कैसे हैं। सबसे पहली बात, एक डिटर्मिनेंट होगा, या तो टू बाई टू का होगा या थ्री बाई थ्री का होगा या फोर बाई फोर का भी हो सकता है, लेकिन यूजली थ्री बाई थ्री का ही एक डिटर्मिनेंट आपको दिया होगा। तो मान लेते हैं कि एक डिटर्मिनेंट आपको दिया है और इसमें एक एलिमेंट है A I J. Minor of an element A I J obtained by deleting ith row and jth column in which A I J lies। ठीक, तो ये देखिए डेफिनेशन की बात हुई। डेफिनेशन जो होती है थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड लगती ही है, कभी भी अपन डेफिनेशन से कोई चीज़ अच्छे से समझ नहीं सकते। तो ये क्या कह रहा है कि अगर हमारे पास एक डिटर्मिनेंट दिया है, मान लेते हैं कि ये डेल है, मान लेते हैं कि ये डिटर्मिनेंट आपको दिया है, आप सभी लोग इसे एक्सपेंड कर सकते हो, ये हमने डिस्कस कर लिया था। अब अगर हमसे कोई पूछता है कि इसके minors निकालिए, फाइंड minors, तो सबसे पहली बात इसके कितने minors हो सकते हैं, इसके नाइन minors हो सकते हैं, क्योंकि इसमें कितने एलिमेंट हैं, नाइन ही एलिमेंट्स हैं। यानी कि किसी डिटर्मिनेंट में जितने एलिमेंट होते हैं उतने ही minors निकाले जा सकते हैं। तो यहाँ पे हमने लिखा था कि minor of an element A I J, किसी एलिमेंट ए आई जे का अगर माइनर निकालना है तो आपको सिर्फ क्या करना है, उस डिटर्मिनेंट में जिस आ, मतलब वो जो एलिमेंट जिसका आप माइनर निकाल रहे हो उसकी आईथ रो को हटा देना है और जेथ कॉलम को हटा देना है। फॉर एग्जाम्पल इस डिटर्मिनेंट में टू का टू का माइनर निकालना है। अब टू किस रो में है और किस कॉलम में है? ऑब्वियसली टू जो है, एक्चुअली टू की पोजीशन में अगर आपसे पूछूं तो ये क्या है बच्चों, ये ए वन वन है क्योंकि ये फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम का सदस्य है या मेंबर है। ये इसका नाम क्या है, इसका नाम है, ये फर्स्ट रो और सेकंड कॉलम का है तो इसका नाम है ए वन टू, है ना। तो यही तो लिखा है कि ए आई जे का अगर आपको माइनर चाहिए तो आईथ रो और जेथ कॉलम को हटा दो। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, चूंकि ये फर्स्ट रो और सेकंड कॉलम का सदस्य है तो आपको you have to delete first row and second column, आपको इसे हटा देना है। ये एलिमेंट जिस भी रो और कॉलम का है उसे हटा देते हैं। उसके बाद क्या बचता है, ऑब्वियसली उसके बाद तो सिर्फ चार एलिमेंट ही बचेंगे, four minus five zero and six. अब आप इसका रिमेनिंग एलिमेंट का डिटर्मिनेंट सॉल्व कर लोगे। तो बच्चों अगर हम इसका डिटर्मिनेंट सॉल्व करते हैं तो ये कैसे आता है, four into six, four six twenty four minus zero into minus five यानी कि जीरो ही आएगा, तो आ जाएगा ट्वेंटी फोर। समझ में आई बात? तो माइनर टू का माइनर क्या हुआ है, ट्वेंटी फोर। माइनर हर एक एलिमेंट का निकाला जा सकता है, अभी तो हमने सिर्फ टू का निकाला है। अगर मुझे इस फोर का, मान लीजिए इसमें एक एलिमेंट फोर भी है, अगर मुझे इसका माइनर निकालना है तो क्या हम निकाल सकते हैं? डेफिनेटली हम किसी भी एलिमेंट का माइनर निकाल सकते हैं डिटर्मिनेंट के। तो चलिए एक बार और इसे समझ लेते हैं। सपोज हमें इस एलिमेंट फोर का माइनर निकालना है, यहाँ भी वही करना है। फोर की रो, फोर की रो कौन सी है, फोर किस रो का है, ये जो आपको सेकेंड रो दिख रही है उसका मेंबर है, तो आपको सेकेंड रो को डिलीट कर देना है अपने माइंड में। चाहे हम इसे ऐसे लिख के बताएं या आप इमेजिन कर लीजिए कि हम लोग इसे छोड़ रहे हैं, we have to delete this particular row. इसी तरह से फोर किस कॉलम का है, भाई फर्स्ट कॉलम का है, तो आपको फर्स्ट कॉलम और सेकेंड रो हटा देनी है। आ, अगर आप आपको डेफिनेशन समझ में आ जाएगी। यहाँ पे लिखा है कि minor of an element A I J of a determinant obtained by deleting ith row and jth column in which A I J lies. उस रो को और उस कॉलम को छोड़ना है जिसमें ए आई जे था, ठीक है। अब फिर आगे लिखा है minor of A I J is denoted by M I J. Minors को डिनोट कैसे करते हैं, एम से, एम फॉर माइनर, ठीक है। तो अगर मुझे माइनर फोर का निकालना है तो मैं इसे कैसे लिखूंगी, एम। अब इसके बाद क्या लिखना है, अब आप सोचिए कि जो फोर है किस रो और किस कॉलम का है, तो ये जो है ना सेकेंड रो का है, तो यहाँ पे लिखना है टू, और किस कॉलम का है, फर्स्ट कॉलम का, तो यहाँ पे लिखना है वन। तो हम जब फोर का माइनर निकालेंगे ना तो यहाँ पे लिखेंगे एम टू वन, ये अपने से लिखना पड़ेगा क्योंकि एक्चुअली ये फोर सेकेंड रो और फर्स्ट कॉलम का है, पहले रो लिखते हैं फिर कॉलम लिखते हैं, तो यहाँ पे ये हो गया। और उसके बाद अब जैसे मैंने आपको समझाया था कि डिलीट कर देते हैं, उसके बाद सॉल्व कर लेते हैं। तो देखिए बच्चों, अगर मैं इस फोर के रो और कॉलम को छोड़ दूंगी तो क्या बचेगा, आप देख सकते हो कि क्या बचेगा, एक एक छोटा सा डिटर्मिनेंट बचेगा जिसमें क्या क्या रहेगा, टू थ्री सेवन सिक्स। अगर हमने इस कॉलम और इस रो को छोड़ दिया है तो क्या बचेगा, टू थ्री सेवन सिक्स, है ना। अब हम इसे सॉल्व कर लेते हैं तो कितना आएगा, two into six twelve minus seven into three twenty one, तो ये आ जाएगा twelve minus twenty one, twelve minus twenty one, तो ये कितना आएगा आपका माइनस नाइन आ जाएगा, sorry this is negative of nine. समझ में आ रहा है आप लोग को? हम किसी भी डिटर्मिनेंट के किसी भी एलिमेंट का माइनर फाइंड कर सकते हैं। अगर आप समझ पा रहे हो तो इसके minors होंगे M one one, M one two, M one three, M two one, M two two, M two three, M three one, M three two, M three three, इस तरह से नाइन minors होंगे इसके। Minors में कुछ नहीं करना है। एम टू वन अगर निकालना है तो हमें सेकेंड रो और फर्स्ट कॉलम को छोड़ देना। अच्छा, ऐसा भी होता है कि आपसे कोई बोले कि इस डिटर्मिनेंट में एम टू वन निकालिए तो भी हम निकाल सकते हैं। कैसे? आपको क्या करना है, इस डिटर्मिनेंट में second row M two one का मतलब सेकेंड रो और फर्स्ट कॉलम को छोड़ देना है। तो बच्चों अगर हम लोग सेकेंड रो और फर्स्ट कॉलम को छोड़ देंगे तो ये देखिए ये है सेकेंड रो है ना, और ये है फर्स्ट कॉलम। अगर हम लोग छोड़ देंगे तो क्या आ जाएगा, two into six twelve, twelve minus twenty one, यही आ जाएगा। तो इस तरह से हम लोग किसी भी थ्री बाई थ्री के डिटर्मिनेंट में नाइन minors आसानी से निकाल सकते हैं। किसी को कोई डाउट? सबको समझ में आ गया है कि how to find minors? अगर आप समझ पाए हो तो मुझे आप लोग निकाल के बताओ एम टू टू, इस डिटर्मिनेंट में आप लोग मुझे एम टू टू निकाल के बताओ। अब यहाँ पे मैंने दो डिटर्मिनेंट लिख रखे हैं और आपको फाइंड करना है इसके सारे minors. You have to find all its minors, right. तो देखिए बच्चों, पहले एग्जाम्पल में फर्स्ट क्वेश्चन में मेरे पास तो चार ही एलिमेंट्स हैं इस डिटर्मिनेंट में, तो इसके चार ही Minors हो सकते हैं। सबसे पहले हम लोग इसकी बात कर लेते हैं। यहाँ पे first minor M one one, M one one का मतलब है आपको फर्स्ट रो और फर्स्ट कॉलम को छोड़ देना है। You have to leave, M one one का मतलब है you have to leave first row and first column. अगर हम फर्स्ट रो और फर्स्ट कॉलम को हटा दें तो क्या बचेगा? सिर्फ यही तो बचेगा, डी तो बचेगा, है ना। तो एम वन वन कितना हो जाएगा? It is nothing but D. अब अगर मुझे इसका सेकेंड माइनर निकालना हो, इस एलिमेंट सी का माइनर निकालना हो, तो ये क्या हो जाएगा? ये होगा M one two. M one two का मतलब है कि फर्स्ट रो और सेकेंड कॉलम को छोड़ना है। तो जब हम फर्स्ट रो और सेकेंड कॉलम को छोड़ देंगे, can you tell me what you will get? कोई बता सकता है एम वन टू क्या होगा? Say it is B, B आ जाएगा बच्चों, राइट। अब हम लोग बात करते हैं एम टू वन की। Now let's talk about the minor for this element B. B के लिए माइनर कौन होगा? इसके लिए इसके लिए माइनर का मतलब है एम टू वन, क्योंकि ये सेकेंड रो और फर्स्ट कॉलम का मेंबर है। तो एम टू वन का माइनर कौन होगा? हम इसको छोड़ देंगे और इसे छोड़ देंगे, तो क्या बचेगा? सी बचेगा, टू टू। अब चूंकि ये छोटा सा डिटर्मिनेंट है तो बहुत आसान है, कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग नहीं है यहाँ पे, there is no confusion. M two two बताइए। यस, आपको एम टू टू निकालने के लिए ये छोड़ना है और ये छोड़ना है, right. Second row and second column छोड़ देना है, तो क्या बचेगा? ए बचेगा। This is your answer. तो ये है इसके सारे Minors. I think minors समझ में आ गया आप लोग को। अब हम लोग इसकी बात कर लेते हैं और जल्दी से जल्दी जल्दी निकाल लेते हैं। मान लीजिए बच्चों, मैं इसमें आपको बोलती हूँ एम वन वन निकालने को। एम वन वन मतलब फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम को छोड़ देंगे तो क्या बचेगा आपको? ये चार एलिमेंट बचेंगे, minus five, minus one, one and two, and you have to solve this. तो क्रॉस वाइज सॉल्व किया जाता है determinant. Minus five into two minus ten, minus minus तो लगता ही है बीच में, फिर minus one into one minus one हो जाएगा, तो ये आ जाएगा आपका माइनस टेन प्लस वन यानी कि माइनस नाइन, सही है। You will get minus nine. अब हम लोग निकाल लेते हैं M one two, M one three, तो देखिए बच्चों एम वन टू के लिए क्या करना, आप कई बार देखो हाइड करने की जरूरत नहीं है, हम अपने अपने मन में इमेजिन करके भी निकाल सकते हैं। तो M one two first row और सेकंड कॉलम को छोड़ना है, फर्स्ट रो सेकंड कॉलम को छोड़ देंगे तो पता है क्या बचेगा, three minus one zero two, यहाँ पे बचेगा three minus one zero two. और जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा three into two six, six minus minus zero यानी कि जीरो ही हो गया है, तो सिर्फ सिक्स आएगा। एम वन टू आ रहा है बच्चों सिक्स। अब हम बात करते हैं एम वन थ्री की। एम वन थ्री का मतलब फर्स्ट रो थर्ड कॉलम को छोड़ना है हमें। फर्स्ट रो ये हो गया और थर्ड कॉलम ये हो गया, क्या बचेगा three minus five zero one. चाहे तो हम यहीं के यहीं भी कैलकुलेट कर सकते हैं, तो ये आ जाएगा three minus five zero one. First row third column को छोड़ देने के बाद ये चार एलिमेंट बचेंगे and when we solve these then it would it would be three minus minus, तो ये जीरो ही आ जाएगा, तो ये आ जाएगा आपका थ्री। तो ये देखिएगा एम वन थ्री आ जाता है इतना, ठीक है। तो होपफुली आप समझ पा रहे हो कैसे निकालना है आपको minors, minus two by two का, और इसी तरह से माइनस थ्री बाई थ्री का भी हमने डिस्कस कर लिया है। एक और देख लेते हैं, एम थ्री थ्री देख लेते हैं। मान लीजिए हमें एम थ्री थ्री निकालना है, तो अब हमें क्या करना है, थर्ड रो थर्ड कॉलम को छोड़ना है। You have to leave third row third column. ये थर्ड रो है और ये थर्ड कॉलम है, जब छोड़ दोगे तो क्या बचेगा, one zero three minus five बचेगा। And when you solve this तो क्या आएगा, one into minus five minus five minus zero यानी माइनस फाइव ही आ जाएगा। इसी बिल्कुल Minors की तरह ही Cofactors को भी हम किसी भी एलिमेंट के रिस्पेक्ट में निकालते हैं। अगर डिटर्मिनेंट में नाइन एलिमेंट्स हैं तो उसके नाइन cofactor ही होंगे। समझ लीजिए कि Minors जो आप निकालना सीखे हैं उसमें बस प्लस या माइनस लगा देते हैं तो cofactor मिल जाते हैं, ठीक। तो क्या है एक्चुअल कंसेप्ट cofactor का, चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले पूरी आप डेफिनेशन मैं आपको नहीं बता रही हूँ, सीधे सीधे बता देती हूँ कि cofactors cofactors of an element A I J of a determinant, एक डिटर्मिनेंट होगा उसका कोई भी एक एलिमेंट ए आई जे, उसका अगर आपको निकालना है cofactor तो उसके लिए पहले आपको माइनर आना चाहिए, ठीक है। मान लीजिए कि आपको माइनर बन जाता है, Minors आपको आता है, तो of a determinant Is denoted by, इसे किस तरह से डिनोट करते हैं? It is denoted by A. कई बुक्स में आपको सी से भी लिखा हुआ मिलेगा। It cofactors are either denoted by capital A और कैपिटल सी, बट हम लोग एन सी ई आर टी को फॉलो करते हुए मैं कैपिटल ए बता रही हूँ आपको, राइट right? आपको आर डी में भी और कई बुक्स में सी से भी मिलेगा। समझने से मतलब है, सिंबल्स हम कुछ भी यूज कर सकते हैं। तो बच्चों cofactors are denoted by A I J. ध्यान से समझिएगा, एलिमेंट था ए आई जे, इसका कोफैक्टर होगा A capital A I J या फिर सी आई जे, कुछ भी लिख सकते हैं। अब ये होता क्या है, ध्यान से समझिएगा। ये होता है बच्चों A I J is nothing but minus one की power I plus J into M I J, यानी कि जो जो आपने माइनर के बारे में समझा है सेम वही, बस या तो उसमें प्लस लगेगा या तो माइनस। वो कैसे डिसाइड होगा? माइनस वन की power I plus J M I J, यानी माइनर निकालना है, माइनर में मल्टीप्लाई कर देना है माइनस वन की पावर आई प्लस जे। इसे मैं अच्छे से एक्सप्लेन करने के लिए आपको एग्जाम्पल दूंगी, तब आपको समझ में ये आएगा। बहरहाल ये फॉर्मूला ये है बच्चों, ठीक है, फॉर्मूला ये है। और हम कोफैक्टर कैसे निकाल सकते हैं, अगर माइनर आपको आता है तो इस फॉर्मूले से हम लोग निकाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने क्वेश्चन लिखा है, third question N C E R T three four point four का क्वेश्चन है। पहले हम लोग समझेंगे कि cofactors निकालते कैसे हैं। तो ये मैंने डिटरमिनेंट लिखा है, find all cofactors of this determinant. इसका सारे cofactors आपको निकालने हैं। पहला कोफैक्टर डिनोट किया जाएगा ए वन वन से। ए वन वन का फॉर्मूला है माइनस वन की पावर, ध्यान से देखिएगा, वन वन तो माइनस वन की पावर वन प्लस वन, मतलब यहाँ पे जो ए के पास लगे रहते हैं ना, वो माइनस वन के ऊपर उनको ऐड करके लिखा जाता है। आप सभी जानते हो, हायर मैथमेटिक्स पढ़ रहे हो, माइनस वन की पावर टू जब होता है, फोर जब होता है, सिक्स जब होता है, हमेशा प्लस वन आंसर आता है। और माइनस वन के ऊपर थ्री जब होता है, फाइव जब होता है, सेवन जब होता है, यानी कि ऑड, तो माइनस वन आंसर होता है। यानी कि आपने जो माइनर समझा है उसमें या तो प्लस लगा देना है या माइनस लगा देना है, then you will get cofactors. ठीक है, तो देखिए अगर ए वन वन लगाना है ना, निकालना है, तो माइनस वन की पावर वन प्लस वन, फिर एम वन वन, मतलब cofactor is minus one की power one plus one into minor. अब माइनर तो हम समझ चुके हैं, तो माइनर पहले तो इसे इसे निपटा लें भाई, ये क्या है, माइनस वन की पावर टू प्लस वन आएगा, तो यहाँ पे प्लस वन आएगा, इसका आप कुछ नहीं होगा, this is only plus one. अब इसका माइनर निकाल लो, एम वन वन कैसे निकालोगे बच्चों आप लोग? फर्स्ट रो और फर्स्ट कॉलम को छोड़ देंगे, क्या बचेगा, ये चार एलिमेंट बचेंगे। इसका डिटरमिनेंट क्या आएगा, zero into three zero, zero minus two यानी कि माइनस टू आंसर आएगा।
तो इसका कोई माइनर पूछता तो माइनस टू ही होता और कोफैक्टर भी माइनस टू ही है। अब मैं आपको दूसरे कोफैक्टर को निकाल के बताती हूँ। इसका ए वन टू, इसका second cofactor, first row second column को छोड़ना है, one two, first row second column, first row second column छोड़ दीजिए, क्या बचेगा बच्चों? एक मिनट, पहले फॉर्मूले की बात करते हैं। माइनस वन की पावर वन प्लस टू, फिर उसका माइनर वन टू, मतलब अगर कोफैक्टर निकालना है तो पहले उसी का माइनर निकालना पड़ता है और माइनस वन की पावर आई प्लस जे। तो या ये क्या आएगा, ये आ जाएगा माइनस वन की पावर वन प्लस टू यानी थ्री, माइनस वन की पावर थ्री माइनस वन होता है, तो ये माइनस लग गया। And M one two, M one two मतलब माइनर ऑफ वन टू, मतलब फर्स्ट रो सेकंड कॉलम को छोड़ दो, तो फर्स्ट रो और सेकंड कॉलम को छोड़ना है, तो क्या बचेगा two one two one one three, direct निकालते हैं चलिए, three three two six, six minus one, answer five आएगा, माइनस फाइव। तो आप देख सकते हो कि ए वन टू आ रहा है minus five, A one three minus one की power one plus three four, फिर एम वन थ्री तो माइनस वन की पावर फोर तो प्लस वन होगा, एम वन थ्री मतलब फर्स्ट रो थर्ड कॉलम को छोड़ो, फर्स्ट रो थर्ड कॉलम को छोड़ेंगे तो क्या बचेगा two one zero two, two two four, four minus zero four answer आएगा। A two one minus one की power two plus one three, फिर M two two one minus one की पावर थ्री तो माइनस वन होता है, ये माइनस आ गया। एम टू वन क्या होगा बच्चों, एम टू वन मतलब second row first column, second row first column को छोड़ना है, three two eight three, nine minus sixteen, nine minus sixteen minus seven, सही है, minus seven minus minus plus seven answer. A two two, A two three, A two two मतलब माइनस वन की power two plus two four, M two two, M तो ये तो प्लस हो जाएगा। एम टू टू कैसे निकालेंगे बच्चों, सेकेंड रो सेकेंड कॉलम छोड़ देना है, डायरेक्ट करना। अब सेकेंड रो सेकेंड कॉलम छोड़ दिया, five three fifteen, fifteen fifteen minus eight seven answer. M अब A two three next cofactor two three, second row third column छोड़ना है, माइनस वन की power two plus three five, M two three, तो ये माइनस आ जाएगा। M two three second row third column को छोड़ना है, तो ten minus three seven minus seven, clear. तो चलिए बच्चों पहले थ्री वन निकाल लेते हैं। माइनस वन की power three plus one four, M three one, तो माइनस वन की पावर फोर प्लस हो जाएगा। एम थ्री वन यानी थर्ड रो फर्स्ट कॉलम को छोड़ना है, तो कितना आएगा, three minus zero, three answer. अब एम थ्री टू की बात कर लेते हैं। माइनस वन की power three plus two five, M three two minus one की पावर फाइव कितना होगा, ने, नेगेटिव ही आएगा। एम थ्री टू मतलब थर्ड रो सेकेंड कॉलम को छोड़ना है, फाइव माइनस सिक्सटीन यानी कि माइनस इलेवन, और एक ही माइनस यहाँ पे तो प्लस इलेवन आएगा, सही है। चलिए आखिरी है बच्चों, last M three three. Now the last cofactor of this particular determinant, minus one की पावर थ्री प्लस थ्री यानी कि six and M three three, तो ये आ जाएगा माइनस वन की पावर सिक्स तो प्लस होता है, M three three third row third column छोड़ देंगे तो जीरो माइनस सिक्स सिक्स आएगा, zero minus six minus six आएगा। सारे cofactors निकाल लिए हैं, I think आप समझ चुके हो how to find cofactors, you understood how to find cofactor, समझ पा रहे होगे आप लोग। अब तुम लोग को याद होगा कि जब मैंने आप लोग को एक्सपेंड करना बताया था फर्स्ट रो के अलोंग, मैंने आपको बताया था कि हम लोग डिटर्मिनेंट को एक्सपेंड कर सकते हैं फर्स्ट रो के अलोंग भी और सेकेंड रो के अलोंग भी और थर्ड रो के अलोंग भी, है ना। तो अगर हम लोग फर्स्ट रो के अलोंग अगर इसको एक्सपेंड करते हैं तो आपको बताया था मैंने कि अभी हमको सिर्फ ये एलिमेंट लिखना है। तो पहले हम लोग लिखते हैं फाइव, तो फाइव क्या है, फाइव क्या है बच्चों, ए वन वन है, है ना। फिर अगर हम लोग आ, इसकी रो और कॉलम को छोड़ देंगे, फर्स्ट रो और फर्स्ट कॉलम को छोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा, ये मिलेगा ना आपको ये, तो इसको क्या कहते हैं, ए वन वन कहते हैं, प्लस, रुकिएगा, उसके बाद हम लोग ये एलिमेंट लिखते हैं थ्री, लेकिन मैंने आपको बताया था कि ए थ्री थ्री लिखते हैं, तो यहाँ पे ए थ्री थ्री का नाम क्या है, according to position what is name of this A three three, ये फर्स्ट रो और सेकंड कॉलम का मेंबर है, तो इसको क्या कहते हैं अपन, इसका cofactors निकालेंगे तो इसको क्या कहेंगे, ए वन टू कहेंगे। और इसी तरह से हम लोग फिर ये एट लिखेंगे, तो एट क्या है, वन थ्री है, और फिर उसका cofactors हम लोग निकाल लेंगे, तो उसके cofactors को अपन क्या कहेंगे, जब इसके रो और कॉलम को छोड़ देते हैं तो अपन ए वन थ्री कहेंगे इसको। तो इस तरह से देखिएगा, हमने जो आपको बिना फॉर्मूले की जो मैंने मेथड बताई थी ना एक्सपेंड करने की, तो अब फॉर्मूले के हिसाब से वो ये हो जाती है।
अगर हम लोग इसकी वैल्यू अब निकालना चाहें तो इसी तरह से इस फॉर्मूले से निकाल सकते हैं। तो ए वन वन क्या है, फाइव, उसके बाद कोफैक्टर ए वन वन निकालना, तो इसके रो और कॉलम को छोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा, zero minus zero minus two, फिर उसके बाद माइनस होता है ये element, minus three, A one two, first row second column को छोड़ना है तो कितना आ जाएगा, first row and second column, six minus one plus A one three यानी एट, फिर फर्स्ट रो थर्ड कॉलम को छोड़ देंगे तो कितना आ जाएगा, फोर माइनस जीरो, तो फाइनली आ जाएगा बच्चों माइनस टेन और ये आ जाएगा five minus fifteen plus thirty two, तो ये आ जाएगा minus twenty five plus thirty two, thirty two minus twenty five कितना हो जाएगा, सेवन uh, होगा, सॉरी सेवन। तो इसकी वैल्यू ये आएगी। यानी हम लोग इस तरह से cofactors निकाल सकते हैं, minors निकाल सकते हैं और minors कोफैक्टर की हेल्प से हम लोग डिटर्मिनेंट को एक्सपेंड कर सकते हैं, ठीक है ना।